नमस्कार दोस्तों, सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। पुष्पेंद्र यादव पुष्पेंद्र यादव करगुआ गांव झांसी जिले के रहने वाले, जिनकी पिछले कुछ समय पूर्व उत्तर प्रदेश की साहसी पुलिस ने, इनकाउंटर स्पेशलिस्ट पुलिस ने एक मुठभेड़ में या तो हत्या कर दी या जायज रूप से एक शातिर अपराधी को मार गिराया। इस इनकाउंटर को लेकर उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे देश भर में बवाल मचा है। इनकाउंटर किए गए व्यक्ति के परिजन इसको सीधे-सीधे हत्या बता रहे हैं। तो जैसा मैंने आपको इस पुष्पेंद्र यादव इनकाउंटर या हत्या के पहले पार्ट में बताया कि हमने तय किया कि हमारी एक टीम झांसी जाके, यानी कि द संडे पोस्ट की एक टीम झांसी जाके पूरे मामले को समझने का प्रयास करेगी और इस टीम में शामिल थे हमारे अखबार के roving associate editor Akash Nagar और साथ में जी यूनिवर्सिटी के, जी हिमगिरी यूनिवर्सिटी के ट्रेनी जर्नलिस्ट राहुल कुमार। ये दोनों जब झांसी पहुंचते हैं तो वो क्या हुआ, उन्होंने क्या देखा, ये मैं आपको पार्ट वन में बता चुका हूं। पार्ट टू में मैं आपको सीधे लिए चलता हूं। आकाश नागर और राहुल कुमार जब झांसी से 90 किलोमीटर दूर पुष्पेंद्र यादव के गांव हरगुआ पहुंचे और घटनास्थल में पहुंचे, जो कि वहां के स्थानीय मोठ थाना के अंतर्गत है, तो वहां उन्होंने क्या पाया। हालांकि मैं दो शब्दों में बता दूं कि उन्होंने पाया कि वहां के स्थानीय निवासी जो उन्हीं खेतों में रहते हैं और रखवाली करते हैं मूंगफली के खेतों की, उनके हिसाब से कोई इनकाउंटर नहीं हुआ था। पुलिस वालों ने सुबह सुबह रात के 12 बजे आकर वहां रेकी करी, सुबह आकर अपनी गाड़ी के शीशे फोड़े और एक बॉडी ला के पटक दी। देखिए चश्मदीद गवाह क्या कहते हैं और आकाश नागर और राहुल कुमार की पड़ताल क्या कहती है।
दी संडे पोस्ट आज झांसी से 90 किलोमीटर दूर आलमपुरा रोड पर फरीदा गांव पहुंचा है। यह वही स्थान है जहां पुष्पेंद्र यादव का इनकाउंटर यानी कि पुलिस ने मुठभेड़ दिखाई थी। हम आपको सच दिखाएंगे। दी संडे पोस्ट आपको दिखाएगा कि जो चश्मदीद गवाह थे यहाँ उस समय जब पुलिस कह रही थी कि पुष्पेंद्र यादव के साथ हमारा इनकाउंटर हुआ और उसने उसको हमने यहाँ मारा, तो हम आपको बताएंगे कि यहाँ जो चश्मदीद गवाह है उनका क्या कहना है। आपका नाम?
रामचंद्र यादव।
रामचंद्र यादव जी।
हाँ।
तो आप यहीं थे उस दिन?
हाँ, यहीं थे।
यहीं थे?
हाँ।
तो क्या कर रहे थे आप यहाँ?
हम लोग यहाँ अपने खेत देख रहे थे, मूंगफली हुई है, ढोर छुट्टर है तो खेत देख रहे थे।
अच्छा।
सब रात में भी रहना पड़ता है।
अच्छा अच्छा।
हाँ।
तो क्या देखा आपने?
हम लोगों ने कुछ नहीं दिया, जे का नाम करके दो बजे पे गाड़ी आई यहाँ, हम लोगों ने लाई तो रात को पुलिस वालों ने यहाँ आने नहीं दिया और यहाँ सुबह हम लोगों को एक क्रेटा गार का खड़ी मिली और का नाम करके यहाँ कोई गोलीबारी कुछ नहीं हुई, मुठभेड़ कोई मुठभेड़ उठभेड़ यहाँ नहीं हुई।
रात को? मतलब कोई गोली वोली नहीं चली?
और केवल यहाँ शीशे फूटे सुबह दिखाई दिए हम लोग रात भर यहीं थे।
केवल कांच फोड़े।
अच्छा, तो आप भी यहीं थे?
भैया।
हाँ साहब
आप भी यहीं थे,
हाँ।
हम यहीं पे थे।
मूंगफली के खेत की रखवाली कर रहे थे।
खेत रखवाली कर रहे थे यहाँ पर कहीं कुछ नहीं हुआ।
जो ही बगल में खेत है ना। हम्म।
सिर्फ उन्होंने शीशे तोड़े अकेले
शीशे किसके तोड़े?
गाड़ी के।
गाड़ी के।
हाँ।
अच्छा, और गोली?
और गोली वोली यहाँ पे नहीं कुछ नहीं चलो।
यहाँ कोई गोली वोली नहीं चली।
अच्छा,
अरे अब इतने नज़दीक लेटे हैं तो क्या गोली चलेगी तो आवाज़ आएगी।
अच्छा, यहाँ पे थे आप,
हाँ।
हाँ।
यही
यहाँ खेत
हाँ।
शीशों के नीचे मड़ैया बनी अभी मितारी है मूंगफली कतरने की।
हाँ।
यहाँ से महज 10 मीटर दूर, 20 मीटर दूर परिवार, यह परिवार, आपका शुभ नाम?
हाँ। मतलब बीस मीटर।
चतुर सिंह यादव।
चतुर सिंह यादव जी और इनका परिवार मूंगफली की खेत की रखवाली कर रहे थे।
अभी भी सब हम लोग कतरवा ही कतरवा ही रहे हैं उनको।
अभी भी आप मूंगफली की खेती की रखवाली कर रहे हैं, कतरवा रहे हैं।
हाँ।
तो आप उसके बाद फिर सुबह, जब सुबह क्या हुआ, आपने सुबह क्या देखा?
हाँ।
रात को
सुबह पुलिस ने आने नहीं दिया।
सुबह यहाँ रोड जाम कर दिया उन लोगों ने जो अधिका जो अधिकारी आए थे।
पुलिस ने जी,
हाँ एसएसपी साहब थे और यहाँ तमाम जो क्षेत्रीय एसओ हैं सब लोग यहीं थे। उन्होंने रोड जाम कर दिया यहाँ किसी को आने नहीं दिया। सुबह जब मीडिया वाले आए तब उन्होंने अपनी जो भी लिखा पढ़ी हो वो यहाँ ना कोई लाश दिखी किसी को और हम लोग यहीं रात भर थे तो यहाँ कोई गोली वोली की आवाज़ नहीं आई सर।
आ जाओ आ गए यार।
मतलब यहाँ कोई डेड बॉडी या कोई हत्या, कोई गोली चलना कुछ?
कुछ नहीं सुनाई दिया यहाँ।
अच्छा,
हाँ रात में हम लोगों ने टार्च दिखाई तो हम लोगों ने ये सोचा कि कोई यहाँ गाड़ी आड़ी आई होंगी तो बिगड़ गई होंगी।
ये कांच है, ये गाड़ी की कांच,
ये कहाँ से ये खून पड़ा है थोड़ा सा देखो बस।
ये कांच है, ये देखिए आप, ये देख रहे हैं कांच शीशा गाड़ी का तोड़ा गया है, आप जैसा देख रहे हैं। और ये लोग वहाँ रखवाली कर रहे थे, अभी भी रखवाली कर रहे हैं। हम यहाँ पहुँचे हैं और आप ये देख रहे हैं ये खेत जहाँ ये रखवाली कर रहे थे और ये घटना स्थल
नहीं अभी कतराई चल रही मूंगफली।
अभी कतराई चल रही है।
कि किस तरह जब घटनास्थल जो कि करगुआ गांव से, मैंने पहले हरगुआ कह दिया था, ये करगुआ गांव है झांसी का, यहाँ पर जो मोड़ थाना के अंतर्गत जहाँ पर ये इनकाउंटर हुआ या दिखाया गया, यहाँ पर आकाश नागर और राहुल कुमार पहुंचे तो एक-एक व्यक्ति ने इस बात की पुष्टि की कि कोई गोली सुनने की आवाज़ नहीं थी, कोई इनकाउंटर नहीं हुआ था। बहरहाल आकाश नागर आगे आए हैं और आगे जाकर वो पहुंचते हैं, अ, करगुआ गांव में पुष्पेंद्र यादव के घर। वहां जाकर जो पता चलता है वो और भी ज़्यादा और भी जाना लोमहर्षक है। उनके पिता यानी कि पुष्पेंद्र यादव कथित अपराधी के पिता भारतीय सेना में थे और भारतीय सेना में उनकी दुश्मनों से लड़ते हुए एक आंख भी चली गई थी। आज इस वृद्ध पिता को अपने बेटे की मृत्यु या बेटे के हत्या का दंश झेलना पड़ रहा है। वो दुख में गमनीम थे। उनके पिता से आकाश नागर राहुल कुमार ने बात करी, स्थानीय सांसद से बात करी। स्थानीय सांसद महोदय ने जोर देकर कहा है कि ये इनकाउंटर है, यूपी पुलिस द्वारा की गई निर्मम हत्या है। और सबसे महत्वपूर्ण, हालिया इस पुष्पेंद्र यादव की शादी हुई थी, उनकी पत्नी से राहुल कुमार और आकाश नागर ने बात करी। पुष्पेंद्र यादव की पत्नी ने बहुत जोर देकर कहा है और दृढ़ निश्चय के साथ कहा है कि वो अंतिम सांस तक न्याय के लिए लड़ेंगी। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी को ललकारा है और पूछा है कि क्या 12 बजे रात शव को पुलिस द्वारा जला दिया जाना न्याय है, क्या यह हिंदू धर्म के अनुसार है? उन्होंने यह भी कहा कि क्या मोदी और योगी की बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ की यही नीति है? बड़े गंभीर प्रश्न हैं, इनको सोचना होगा, समझना होगा। मैं पुनः दोहराता हूं कि एक बात समझ में नहीं आती है, जब भी हमारी पुलिस, चाहे वो किसी राज्य की पुलिस हो, इस प्रकार के एनकाउंटर करती है तो पूरा तंत्र उसको बचाने के लिए क्यों इकट्ठा हो जाता है? वही प्रश्न यहां पर भी आ रहे हैं कि क्यों पोस्टमार्टम रिपोर्ट, पोस्टमार्टम दोबारा नहीं कराया गया, क्यों पुलिस ने जबरन स्थान से करगुआ गांव से 70 किलोमीटर दूर जाकर पुष्पेंद्र यादव का इनकाउंटर कर दिया और आज तक, जैसा कि स्थानीय ग्राम प्रधान कह रहे हैं, मृत्यु का प्रमाण पत्र नहीं दिया, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट नहीं दी। देखिए आगे की रिपोर्ट।
आप हरिश्चंद्र यादव जी हैं। हरिश्चंद्र यादव देश की सेवा करते थे, सेना में थे और इस दौरान उन्होंने अपनी आंख गंवा दी। उसके बाद उनके बेटे को नौकरी मिल गई। छोटा वाला बेटा रोजगार करने लगा, ट्रक लेकर रेत पहुंचाने लगा, ट्रांसपोर्ट कराने लगा। इसी दौरान 5 अक्टूबर को झांसी जिले के करगुआ गांव में इनके बेटे पुष्पेंद्र यादव का इनकाउंटर हो जाता है। अब आप देखिए कि एक देश की सेवा करने वाले व्यक्ति का पहले आंख गई और अब आंख का तारा चला गया। सरकार, पुलिस, प्रशासन सब पुष्पेंद्र यादव को खनन माफिया बता रहे हैं, लेकिन उस पर आज तक कोई भी केस दर्ज नहीं हुआ है, ना खनन माफिया का ना कोई क्राइम का। उसके बावजूद भी उसको इनकाउंटर में मार दिया गया, गोली सीधी मारी गई। जबकि इनकाउंटर अगर किया जाता है तो पहले पैर में गोली मारी जाती है, लेकिन यहां पुष्पेंद्र यादव को सीधी गोली मारी गई है और उसके बाद भी उसकी डेड बॉडी परिजनों को नहीं दी गई। जब परिजनों ने कहा कि हम इसकी दोबारा से पीएम रिपोर्ट कराएंगे, पोस्टमार्टम रिपोर्ट कराएंगे, तो सबूत कहीं इस परिवार के पास न पहुंच जाए, इसलिए पुलिस ने 70 किलोमीटर दूर ले जाकर पुष्पेंद्र की अंत्येष्टि कर दी। एक परिवार अपने बच्चे का अंतिम संस्कार नहीं कर सका और पुलिस आज पुलिस के मुखिया मतलब मुख्यमंत्री पुलिस की वाहवाही कर रहे हैं। सांसद जी, पुष्पेंद्र यादव इनकाउंटर को आप हत्या कहते हैं या इनकाउंटर?
देखिए, आप पहले से भी इस बात को जान रहे हैं कि पुष्पेंद्र निर्दोष था और पुलिस ने पुष्पेंद्र की हत्या की है और उस हत्या को छिपाने के लिए पेशबंदी के रूप में एनकाउंटर दिखाने का प्रयास किया है। लेकिन हम आज भी विश्वास के साथ कहते हैं कि उनकी पेशबंदी और उनका प्रयास सफल नहीं होगा। निश्चित रूप से ये हत्या के दोषी हैं और इनको निश्चित रूप से सज़ा मिलेगी।
तो जो अभी बात सामने आ रही है कि वो पैसे के लेन देन का मामला था कुछ।
देखिए, हम लोग तो वहाँ थे नहीं कि हम एक्चुअल बता सकें। अभी तो हम लोग केवल आइडिया लगा रहे हैं, आइडिया लगा रहे हैं कि पैसे के लेन देन का मामला था, क्योंकि 29 तारीख को इनकी गाड़ी बंद हुई थी, ट्रक बंद हुआ था, उसको छुड़ाने का प्रयास कर रहे थे। उसको छुड़ाने के लिए इंस्पेक्टर से इनकी बात हुई थी, वहाँ ये गए थे, लेन देन की बात हुई और लेन देन में ही कुछ विवाद इनका जो है आपस में हुआ है और उस विवाद के बाद पुष्पेंद्र की हत्या कर दी गई। और हत्या करने के बाद चूँकि घबराहट में इनको कुछ समझ में नहीं आया, इसीलिए एनकाउंटर तो दिखा दिया, लेकिन इनकी ऊपर से नीचे तक करने वाले और बचाने वाले जो भी स्टेटमेंट दे रहे हैं सब अलग-अलग दे रहे हैं। जितने लोगों के आप स्टेटमेंट लेंगे सब नए-नए तरीके की कहानी बताएंगे, इनके एक उसमें कोई समानता नहीं है। एक बात। दूसरी बात, जो जिले का प्रशासन है, अगर किसी इंस्पेक्टर ने गलती की है, जो दोषी है उसको सज़ा देना चाहिए, लेकिन जिले का प्रशासन पूरी तरीके से उस हत्या को छिपाने में लगा है, उस मुलजिम को बचाने में लगा हुआ है। और दुर्भाग्य की बात तो ये है कि प्रदेश के मुख्यमंत्री जी भी इस बात का स्टेटमेंट दे रहे हैं कि ये एनकाउंटर सही है। हम अब प्रदेश की सरकार से तो न्याय मिलने की उम्मीद रह नहीं गई। अब हम न्यायालय जाएंगे और माननीय उच्च न्यायालय और माननीय उच्चतम न्यायालय से हमें पूरी उम्मीद है कि न्याय मिलेगा और दोषियों को सज़ा मिलेगी।
शिवांगी जी, आप पुष्पेंद्र की पत्नी हैं, तो आप उस दिन पुष्पेंद्र के बारे में क्या जानती हैं? उस दिन यह हादसा हुआ,
ये हादसा जब हुआ है जब तो हमें कुछ भी नहीं पता था, लेकिन जब पाँच तारीख को वो यहाँ घर से गए थे तो वो यही बोल के गए थे कि हम गाड़ी छुड़वाने जा रहे हैं अपनी।
गाड़ी पुलिस वालों ने पकड़ ली थी, उसके लिए कुछ पैसे भी दिए थे
जी। जी हाँ, एक लाख रुपए दे चुके थे, पचास हज़ार उस दिन फिर लेके गए थे कि आज गाड़ी छूट जाएगी। वो चार पाँच दिन से बराबर जा रहे थे, उनतीस तारीख से पाँच तारीख तक बराबर गए हैं, रोज़ डेली।
आप आपको बताते रहे थे,
हाँ।
आपको उन्होंने और भी बताया अंदर खाने।
नहीं, यही बस गाड़ी, वो रोज़ यही कहते थे ना दरोगा साहब कि आज छूट जाएगी गाड़ी, आज छूट जाएगी, इसीलिए तो वो रोज़ जाते रहे। तब ये सब हो गया, उस दिन हम लोगों को कुछ भी नहीं पता था। पूरी रात नहीं पता चला हम लोगों को, जहाँ तक कि सुबह भी नहीं पता चला। कुछ नहीं, को, कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं, कोई जांच नहीं कर रहे हैं। अगर उनकी गलती है, कोई जांच करें, कोई प्रूफ तो दें हम लोगों को। क्यों नहीं दे रहे हैं प्रूफ? देना चाहिए ना उन लोगों को, क्यों नहीं कोई जांच करवा रहे हैं?
पता चला है कि पुलिस ने आपको बॉडी देने से मना किया था। बॉडी देने से मना किया था पुलिस ने।
पुलिस देने से मना कर रही, पहले तो वो ये कह रही थी, यहाँ आई थी कि बॉडी ले लो, पहले बोल रही थी बॉडी ले लो, लेकिन हम लोगों ने ये कहा उन लोगों से कि बॉडी तब लेंगे जब कोई कार्रवाई करो, नहीं हमारी मांगे पूरी करो, एफआरआई दर्ज करो उसके नाम, 302 का मुकदमा लगा उसके नाम, क्यों नहीं किया? सबको धमकी दे के, के गए, धमकी दिए जा रहे थे कि अगर नहीं ये लोग बॉडी ले रहे हैं तो इनको भी पकड़ के ले चलो, कोई भी इनका, इनके घर का कोई भी मिले सबको ले चलो, जो कोई मिल जाए। और रात में यही हिंदू धर्म होता है कि रात में जाके जला दो 12 बजे।
पुलिस वाले ने जलाया।
पुलिस वालों ने जला दिया, किसी का नहीं दिखाया। दोबारा पोस्टमार्टम करने के लिए भाई साहब ने बोला कि दोबारा पोस्टमार्टम करो, हमारे घर का कोई सदस्य नहीं था आपके साथ, तो दोबारा से करो ना हमारे साथ सामने, पता तो चले क्या है क्या नहीं है। क्यों नहीं किया दोबारा, क्यों नहीं करवाया गया? उनको था ना कि ये लोग अगर मिट्टी रहेगी तो ये लोग दोबारा कहेंगे पोस्टमार्टम करने के लिए, इसलिए वो डर के पीछे रात में लेके भागे हैं कि रात में जला दो तो ये जब बॉडी ही नहीं रहेगी तो ये किसका पोस्टमार्टम करवाएंगे? क्यों नहीं न्याय दे रही है सरकार, क्यों नहीं सुनवाई कर रही है कोई? क्यों कोई न्याय चाहिए, उसे कड़ी से कड़ी सज़ा मिले, 302 का उसके ऊपर मुकदमा लगे, जो भी उसके साथ हो है, जो कोई भी उसका साथ दे रहा है उसको भी सज़ा मिलनी चाहिए, कड़ी से कड़ी।
तो आप क्या क्या चाहती हैं?
जैसे कि आज हम और हमारी फैमिली तड़प रही है, उसकी भी फैमिली ऐसे ही तड़पे जैसे कि आज हम तड़प रहे हैं। उसकी बेटी के साथ होता वो क्या करता आज? सब लोग ऐसे ही बैठ जाते। अगर मेरे पति ने अगर उसका, उसको मार दिया हो तो मेरे पति का क्या हाल करते वो लोग? आज उसका वो हाल क्यों नहीं किया जा रहा मेरे पति को मारा तो? उसका भी तो वही हाल होना चाहिए। क्यों वो फरार घूम रहा है? क्यों नहीं कोई, कोई, कोई कार्रवाई की जा रही है? क्यों नहीं उसको पकड़ के लाया जा रहा है?
कहाँ गए वो योगी, कहाँ गए वो मोदी, जो मेरी सुनवाई नहीं कर रहे हैं। वैसे तो बहुत कहते हैं हम ये करेंगे वो करेंगे, पंचनामा भी नहीं, कुछ भी नहीं, रिपोर्ट भी नहीं दे रहे हैं, मृत्यु सर्टिफिकेट भी नहीं दे रहे हैं, कुछ भी तो नहीं दे रहे हैं। वैसे तो बहुत कहते बेटियां हैं, बेटियां हैं, मेरी बेटियां हैं। आज नहीं उनको दिख रहा है कि एक बेटी क्या कर रही है, कैसे रह रही है, कैसे काटेगी वो ज़िंदगी। आज नहीं समझ में आ रहा उन्हें कि आज बेटी के साथ में क्या कितना अन्याय किया है उसने।
हम करगवा खुर्द गांव में हैं, पुष्पेंद्र यादव इनकाउंटर के मामले में पड़ताल कर रहे हैं। तो गांव के प्रधान, क्या नाम प्रधान जी आप?
सतपाल सिंह।
सतपाल सिंह जी, आप हमारे सामने मौजूद हैं।
जी।
सतपाल सिंह जी, बताइए क्या वाकया था, कैसे?
जी भाग्य ऐसा था, पुष्पेंद्र की गाड़ी चलती थी, वो यहाँ धर्मेंद्र सिंह चौहान पैसे का बहुत लालची था, वो उनकी गाड़ी और लोगों की भी गाड़ी पकड़ता था, पैसे लेता था। इनकी गाड़ी पकड़ ली उसने, उन्होंने पकड़ के इनको गाड़ी बंद कर दी। इसके बाद पुष्पेंद्र की उनकी कोई बात हुई तो उसने पैसे मांगे। जब पैसे उसने मांगे हैं तो एक लाख रुपए उसने ले लिए हैं और उसका चालान आलन भी कर दिया है। तो चालान जब हो गया, पैसे उसने ले लिए, फिर इसने मांगा पचास हज़ार रुपये, फिर मांगे तो उन्होंने देने को इनकार किया पैसे। इसके बाद इसने कहा कि वो मेरे पैसे दो, पुष्पेंद्र जी ने कहा वो मेरे पैसे दो, तो उसने पैसे पे इनकी कोई वार्तालाप हुई, वार्तालाप करके उसका फर्जी एक हत्या कर दी। हम लोगों को कोई ना सूचना दी, हम लोगों को कोई बताया, जबकि मैं ग्राम प्रधान हूँ। कहीं मैं थाने में करती, अगर कोई उसकी शिकायत थी या कुछ भी था या वो कोई गलती कर रहा या कुछ पूछा तो मुझसे भी पूछती। पुलिस को एक अधिकार है हमसे पूछने का, ये कौन है कैसा है, तो हम बताते उनको। मुझसे कुछ नहीं पूछा गया।
तो अंतिम संस्कार करते वक्त क्या?
हाँ, अंतिम संस्कार जब कर दिए इन लोगों ने परिवार वालों से कहा तो परिवार वाले बोले मुझे न्याय दो। इन लोगों ने न्याय नहीं दिया तो जो लोग चले गए। उसके बाद मुझको बुलाया उनने, प्रधान जी आप आइए। बोले आप प्रधान हैं? मैंने कहा जी हाँ। डीएम भी साहब थे और कप्तान साहब भी थे। तो कप्तान साहब ने जी कहा आप इनको बैठा लीजिए और उन पर दाह संस्कार लकड़ी आ जाएगी तो दाह संस्कार करो। तो हम साहब मैं क्यों करूँ, भाई उनके परिवार वाले उनका जो न्याय है वो आप दिला दो, तो आपको डेड बॉडी हम कह रहे हैं हम ले लेंगे, दाह संस्कार करवा देंगे। तो बोले नहीं मैं कैसे लिखूँ, उसकी जांच होगी, जांच के द्वारा लिया जाएगा। तो इसके बाद फिर हम भागे वहाँ से निकल आए। फिर इसके बाद फिर वो यहाँ आए तो रविंद्र जी को धमका उमकाने लगे ये लोग।
रविंदर पुष्पेंद्र का भाई।
हाँ रविंदर जो पुष्पेंद्र का भाई, उसको भी धमकाने लगे। तो हम लोग फिर दाएँ बाएँ भी हो गए। अब घर गए तो उसके बाद लेखपाल पुलिस मेरे यहाँ आई, चौकी पे दो घंटे डेड बॉडी रखी रही। इसके बाद जो हम लोगों के पास आए तो हम लोग दाएँ बाएँ हो गए, नहीं मिले।
तो इसका मतलब जो डेड बॉडी का अंतिम संस्कार हुआ वो पुलिस वालों ने किया?
हाँ पुलिस वालों ने किया, ले गए, सत्तर किलोमीटर दूर ले गए। हम लोगों को कोई पता नहीं चला कहाँ ले।
सत्तर किलोमीटर दूर ले जाकर अंतिम संस्कार किया।
हम्म हम्म हम्म।
अंतिम संस्कार पुलिस वालों के द्वारा करने की क्या वजह रही?
तो उन लोगों ने पता नहीं क्या वजह है उनकी, वो क्या सबूत के लिए कि नहीं हम लोगों को कुछ देना चाहते सब।
अभी पोस्टमार्टम पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिली अभी?
हम्म, हम्म। नहीं नहीं मिली, ना दे रहे हैं, ना उसका मृत्यु प्रमाण पत्र। मैंने कहा भी कि मैं प्रधान हूँ, मैं लिख के दे रहा हूँ, मेरा तो व्यक्ति मरा है, जिंदा तो है नहीं। जब मरा है या जिंदा हो तो उसका भी बनो, कुछ तो बनो, कुछ बना भी नहीं रहा, कुछ सुनने भी नहीं रहे हम लोग।
तो दोस्तों, जैसा मैंने पहले पार्ट में कहा था, हमें याद आया 2005 में समाजवादी पार्टी मुलायम सिंह यादव जी के शासनकाल में गौतम बुद्ध नगर में कासना थाने में तीन गरीब मुसलमान बच्चों की हत्या का प्रकरण, जो बाद में हमारी जांच से ये प्रमाणित हुआ, हमारी खबर से ये प्रमाणित हुआ कि वो थाने में की गई निर्मम हत्याएं थीं और पूरा थाना टर्मिनेट हुआ, पहले सस्पेंड हुआ फिर टर्मिनेट हुआ। इस बार भी हमारी रिपोर्ट जो आकाश नागर की और राहुल कुमार की रिपोर्ट है, स्थानीय लोगों के बयान है, वो बड़ा स्पष्ट करते हैं कि ये कोल्ड ब्लडेड मर्डर नजर आता है। हो सकता है पुष्पेंद्र यादव शातिर अपराधी हो, ये केवल पुलिस को पता है, स्थानीय लोगों को नहीं पता होगा, लेकिन इनकाउंटर नहीं हुआ है, मारा कहीं और गया है, फेंका कहीं और गया है। बहरहाल देखते हैं कि भय, भूख और भ्रष्टाचार को उत्तर प्रदेश से दूर दूर तक मिटाने वालों की सरकार इस मामले में क्या फैसला लेती है। क्या योगी न्याय करेंगे? क्या उस पुष्पेंद्र यादव की विधवा को न्याय मिल पाएगा? बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ प्रधानमंत्री की मुहिम क्या यहां पर रंग लाएगी? एक प्रश्न और आपके लिए छोड़े जा रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी की प्रधानमंत्री जी की बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ मुहिम में अभी हालिया प्रश्न चिन्ह लग चुका है, जब हरियाणा में सरकार बनाने के लिए आतुर भाजपा ने गीतिका शर्मा आत्महत्या केस में दोषी चिन्हित एक अपराधी गोपाल कांडा, पूर्व एमएलए और वर्तमान में भी जो एमएलए हैं निर्दलीय, उनका समर्थन तक स्वीकार करने का इशारा किया था। तो प्रश्न बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की मुहिम का भी है, न्याय का भी है, भयमुक्त समाज का भी है। धन्यवाद दोस्तों।